नमस्कार साथियों, जैसा कि आप सभी लोग देख रहे होंगे कि हम लोग mppsc prelims के जो पुराने क्वेश्चंस पेपर हो चुके हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। और आप सभी लोगों ने देखा होगा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने mppsc prelims 2015 का जो पहला पेपर होता है, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं, उस पर विस्तार से बात की हुई थी। उसमें जो भी क्वेश्चंस आए हुए थे उनके विस्तार से हम लोगों ने आंसर भी देखे हुए थे। और आज की इस क्लास में हम लोग mppsc prelims 2016 का जो पहला पेपर है, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानेंगे, इस पर बात करेंगे। इसमें जो क्वेश्चंस आए हुए थे, जो प्रश्न शामिल किए गए हैं, उनके हम लोग विस्तार से आंसर भी देखेंगे। एक बात और आपको बता देता हूँ, देखिए एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बना रखी है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के नाम से। इसमें mppsc से जो भी क्लासें रहती हैं उन्हें आपका डाल दिया जाता है, तो वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। आपने देखा होगा कि पहली क्लास हम लोगों ने ली हुई थी जिसमें mppsc के बारे में विस्तार से बात की हुई थी। अगर mppsc एग्जाम से जुड़ा कोई भी डाउट आपके मन में है तो आप उस क्लास को देखिएगा, उसका जवाब आपको वहाँ मिल जाएगा। और आप देखिए कि जो भी आपका प्रारंभिक परीक्षा का पहला पेपर होता है उसमें चार सेट आपके सामने रहते हैं, ए बी सी डी के रूप में। लेकिन याद रखिए इन चारों सेटों में आपको देखने को मिलेंगे क्वेश्चंस बिल्कुल सेम रहते हैं, बस उनका क्या होता है कि क्रम बदल जाता है। मान लीजिए 2016 का prelims का ये पहला पेपर है जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर के नाम से जानते हैं, और सेट ए है। इसमें हो सकता है कि कोई क्वेश्चंस पहले नंबर पर है तो बी सेट में हो सकता है कि वो 10वें नंबर पे 25वें नंबर पर पहुंच जाए, तो उसका क्रम बदल जाता है, लेकिन क्वेश्चंस आपको बिल्कुल एक समान देखने को मिलेगा। और आप सभी जानते हैं कि आपको 2 घंटे का समय दिया जाता है, 100 क्वेश्चंस रहते हैं आपके पास, 200 नंबर का रहता है, यानी कि एक क्वेश्चंस 2 नंबर का रहता है। आप लोगों के लिए कुछ निर्देश भी दिए गए हैं, इन्हें भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। और आपके आप देखते हैं कि आपको टाइम मिलता है वहाँ, तो आप लोग पहले पढ़ लिया करिएगा। फिलहाल हम लोग पहला क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या कह रहा है, पहला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किस देश की भारत के साथ सबसे लंबी स्थलीय सीमा है। अगर आप लोगों ने भारत का मैप देखा होगा तो मुझे लगता है कि आप लोग जानते भी होंगे। एक बार फिर से आपसे कह देते हैं कि आप लोग भारत के मैप को एक तरह से याद कर लीजिएगा, और याद रखिएगा कि आपके कई क्वेश्चंस आ जाते हैं जो बिल्कुल साधारण रहते हैं, बहुत ही सरल क्वेश्चंस रहते हैं। अगर आपको भारत का मैप याद होगा तो आसानी से उसका जवाब भी दे सकते हैं आप लोग। चीन, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, कौन होगा इसमें?
तो याद रखिए इसमें आप देखेंगे बांग्लादेश होगा। क्या होगा? बांग्लादेश होगा। हमारी सबसे ज़्यादा सीमा बांग्लादेश से लगती है, ये चार हज़ार छियानवे आपको देखने को मिलेगी। अगर एक तरह से आप क्लियर बात बताएं तो आप देखेंगे चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर की सीमा लगती है हमारी बांग्लादेश से। फिर उसके बाद आप देखेंगे चाइना से, जिसमें तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लगती है। पाकिस्तान से अगर हम बात करें तो तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर देखने को मिलेगी। नेपाल की बात करें तो आप देखेंगे सत्रह सौ इक्यावन, यानी कि एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा हमारी लगती है। और सबसे कम अगर पूछे तो अफगानिस्तान से लगती है, जरूर याद रखिए। और सबसे ज़्यादा आपकी बांग्लादेश से लगती है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है? ये कह रहा है निम्नलिखित में से दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम आपको बताना है। किसकी? दक्षिण भारत की। अनाईमुड़ी, दोदाबेटा, गुरुशिखर, महेंद्रगिरी। तो याद रखिए इसमें आप लोग ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, अनाईमुडी। और इसकी ऊंचाई आप देखेंगे लगभग आप देखेंगे दो हज़ार नौ सौ उनहत्तर मीटर आपको देखने को मिलेगा। और ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है और नीलगिरी पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी है आपकी दोदाबेटा, ठीक है। और गुरु शिखर की अगर हम बात करें तो ये अरावली पर्वत श्रृंखला है ना, उसकी सबसे ऊंची चोटी है। इसमें आप लोग क्या लगाएंगे? A option. आपको बताना है भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है। आप लोग नीचे कमेंट में लिख सकते हैं और आपके पास गूगल बाबा हैं तो उनसे पूछिएगा, फिर नीचे आप लोग सर्च करके लिखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तीसरा। ये कह रहा है कि किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है। क्या कह रहा है? किन दो पर्वत श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? लद्दाख व जस्कर, बी कह रहा है बेहद हिमालय और पीर पंचाल, सी कह रहा है बेहद हिमालय और जस्कर, और डी कह रहा है काराकोरम व लद्दाख। तो याद रखिए इसमें बेहद हिमालय और पीर पंजाल के बीच बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? बेहद हिमालय और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य आपको कश्मीर घाटी देखने को मिलेगा। क्या लगाओगे इसमें? B option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चार। क्वेश्चन नंबर चार क्या पूछ रहा है आपसे? ए कह रहा है आपसे कि भारत की निम्नलिखित राज्यों में को उनके एक तरह से आपको क्या करना है, भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में व्यवस्थित करना है एक तरह से आपको।
राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, कर्नाटक। बताइए इसमें क्या होगा? आप सभी जानते हैं कि पहले पर तो आपका राजस्थान आएगा, बिल्कुल सही है, ठीक है। फिर आप देखेंगे कि आपका महाराष्ट्र आएगा, यानी कि तीन नंबर आएगा। फिर आप देखेंगे कर्नाटक आएगा, यानी कि चार आएगा, ठीक है। और फिर आएगा आपका तमिलनाडु। तो इस तरह से एक तीन चार दो, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। इसमें क्या रहेगा? सी ऑप्शन बिल्कुल रहेगा। भारत के अगर राज्यों का उनके भौगोलिक क्षेत्र के घटते क्रम में बात करें तो याद होना चाहिए कि राजस्थान, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक और तमिलनाडु, इस तरह आपको देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पांच, क्या कह रहा है? इनका कहना है कि भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? बैरन, कार निकोबार, लिटिल निकोबार, उत्तरी अंडमान। क्या लगाओगे? तो याद रखिए बैरन होगा इसमें, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। भारत के अंडमान निकोबार द्वीप समूह के समीप आप बिल्कुल पास में ही आपको बैरन द्वीप देखने को मिलेगा, इसका उद्गम ज्वालामुखी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने क्वेश्चन नंबर छठवां, क्या पूछ रहा है? इनका कहना है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में नीली क्रांति से संबंधित है? पुष्प क्रांति, रेशम उत्पादन, मत्स्य पालन, बागवानी। क्या लगाओगे आप लोग? तो याद रखिए मत्स्य पालन, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगर पुष्प कृषि की बात करें तो फ्लोरिकल्चर से संबंध है इसका, रेशम उत्पादन का सीरीकल्चर से, बागवानी का हॉर्टिकल्चर से, और मत्स्य पालन का आप देखेंगे नीली क्रांति पिसीकल्चर से संबंधित है, ठीक है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सात, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है। भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक उदाहरण है। अध्यारोपित सीमा का, पूर्ववर्ती सीमा का, अवशिष्ट सीमा का या परवर्ती सीमा का। तो याद रखिए ये अध्यारोपित सीमा का है। भारत तथा पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा एक अध्यारोपित सीमा का उदाहरण है। रेड क्लिफ रेखा, सीमा रेखा आप लोगों ने सुनी है, ये भारत और पाकिस्तान के बीच आपको देखने को मिलेगा। डूरंड रेखा के बारे में बताइए किस किन किन देशों के बीच है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने आठ, क्या कह रहा है? हुदहुद चक्रवात से भारत का निम्नलिखित में से कौन सा तटीय क्षेत्र प्रभावित हुआ था? एक करंट अफेयर्स का आपका क्वेश्चन बन चुका है। आंध्र प्रदेश तट, केरल तट, चेन्नई तट, बंगाल तट। तो याद रखिए आंध्र प्रदेश तट, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। जो हुदहुद चक्रवात था ना इसका, इससे भारत का आंध्र प्रदेश तटीय क्षेत्र काफी प्रभावित हुआ था।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने नौ, क्वेश्चन नंबर नौ, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा जलाशय चंबल नदी पर बना है। चंबल नदी के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, मध्य प्रदेश से ही निकलती है, तो इसी की बात हो रही है। नागार्जुन सागर, राणा प्रताप सागर, बिंद सागर, रिहंद सागर, बताइए। इसमें याद रखिए राणा प्रताप सागर होगा, राणा प्रताप सागर होगा, सागर बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। राणा प्रताप सागर जलाशय आपको चंबल नदी पर राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में देखने को मिलेगा। और जवाहर सागर, गांधी सागर की बात करें तो ये चंबल नदी पर बने अन्य जलाशय भी हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने दस, क्या कह रहा है? भारत में निम्नलिखित में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण शिपयार्ड है? भारत में निम्नलिखित में से कहाँ सबसे बड़ा पोत प्रांगण शिपयार्ड है? कोलकाता में, कोची में, मुंबई में, विशाखापट्टनम में। तो याद रखिए कोची में आपको देखने को मिलेगा, कोचीन या कोची। भारत में कोची बंदरगाह सबसे बड़ा पोत प्रांगण देखेंगे, और जबकि भारत का सबसे बड़ा अगर बंदरगाह हो तो ये मुंबई है, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, दोनों में फर्क आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने ग्यारह, ये कह रहा है कि भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण विद्युत संयंत्र किस राज्य में अवस्थित है? क्या कह रहा है? भूतापीय ऊर्जा पर आधारित मणिकरण विद्युत संयंत्र किस राज्य में आपको देखने को मिलेगा? अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश या उत्तराखंड। तो याद रखिए हिमाचल प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? हिमाचल प्रदेश। और अगर हम लोग हिमाचल प्रदेश के बारे में बात करें तो वैसे आपको बता देता हूँ, कई बार क्या होता है कि हिमाचल प्रदेश से भी क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो इसकी, इसे राज्य बनाया गया था 25 जनवरी 1971 को। और इसकी अगर हम लोग राजधानी की बात करें तो शिमला आपको देखने को मिलेगी, दूसरी राजधानी आपकी धर्मशाला है। यहाँ विधानसभा सीटों की बात करें तो अड़सठ सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें हैं। तो ये भी आप लोग याद रखा करिएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह क्या कह रहा है ये? कह रहा है आपसे कि मध्य प्रदेश की उत्खात भूमि वेडलैंड परिणाम है अवनलिका अपरदन का, परत अपरदन का, अतिचारण का, वायु अपरदन का। बताइए इसमें से कौन लगाओगे आप लोग? तो याद रखिए अवनलिका अपरदन का, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। मध्य प्रदेश की उत्खात भूमि यानी कि वेडलैंड अवनलिका अपरदन का परिणाम है और यह सर्वाधिक समस्या इसकी भिंड मुरैना जिले में आपको देखने को मिलेगा, वो भी चंबल नदी से, और जिसे आप लोग चंबल का बीहड़ के नाम से भी जानते हैं। डाकू यहाँ सबसे ज़्यादा आप देखते थे कि हुआ करते थे और इन्हीं बीहड़ में वो आराम से अपनी ज़िंदगी गुजारते रहते थे। तो इसमें आप लोग ए ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तेरह, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? फिर से सुन लीजिए, भारत में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ अंठानवे में, उन्नीस सौ बहत्तर में, सन 2001 में, उन्नीस सौ पचासी में। तो याद रखिए उन्नीस सौ पचासी में की गई थी। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की बात हो रही है, और अगर आपसे राष्ट्रीय गंगा प्राधिकरण की बात कभी क्वेश्चन पूछ ले तो 2009 में इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौदह, ये कह रहा है कि साइलेंट वैली परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, केरल या तमिलनाडु? तो याद रखिए ये केरल से संबंधित है। साइलेंट वैली या शांत घाटी आप लोगों ने सुना होगा, ये परियोजना कहां से है? केरल, केरल राज्य से संबंधित है। और अगर आप लोगों से केरल के बारे में बात करें तो आप सभी जानते हैं कि साक्षरता के मामले में देख लीजिए, महिलाओं की स्थिति के मामले में देख लीजिए, स्वास्थ्य की स्थिति के मामले में देख लीजिए, केरल टॉप पर बना हुआ है। और इसकी राज, राजधानी की बात करें तो तिरुवनंतपुरम आपको देखने को मिलेगा। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था और विधानसभा सीटें यहाँ एक सौ चालीस हैं, राज्यसभा में नौ सीटें हैं, लोकसभा में बीस सीटें देखने को मिलेगी, बीस, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अगला क्वेश्चन है पंद्रह, भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है। भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना जोड़ती है किन किन शहरों को? दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता को, दिल्ली, झांसी, बेंगलोर, कन्याकुमारी को, श्रीनगर, दिल्ली, कानपुर, कोलकाता को, पोरबंदर, बेंगलोर, कोलकाता, कानपुर को। तो याद रखिए इसमें ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। भारत की स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना देश के प्रमुख चार महानगरों को जोड़ती है। इसमें दिल्ली शामिल है आपका, मुंबई शामिल है, चेन्नई भी शामिल है और कोलकाता भी आपका शामिल है। ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सोलह, ये कह रहा है कि आलू है एक, क्या है ये? आलू है एक, क्या है? मूल, फल, कंद, सल कंद। तो याद रखिए कंद है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और वैसे कालू आलू की हम लोग अगर बात करें वनस्पतिक नाम की तो सोलिनम ट्यूबरोसम इसका वनस्पतिक नाम है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्रह, ये कह रहा है कि कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है? कौन सी गैस नोबल गैस कहलाती है? Hydrogen, oxygen, helium, carbon dioxide. तो याद रखिए हीलियम कहलाती है। हीलियम को आप लोग क्या कहते हैं? इसे आप लोग नोबल गैस भी कहते हैं।
तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अठारह, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम आपको बताना है। अग्नाशय, यकृत, लार ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि। तो याद रखिए इसमें यकृत लगाओगे आप लोग। मानव शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि आपको यकृत देखने को मिलेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कह रहा है कि स्तनधारियों में श्वसन होता है, सांस लेने की बात हो रही, किलोम द्वारा, श्वास नली द्वारा, त्वचा द्वारा या फुफ्फुस फेफड़ा द्वारा। तो याद रखिए फुफ्फुस फेफड़े द्वारा, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्या लगाओगे? D option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बीस, सिरका का रासायनिक नाम क्या है? सिरका का रासायनिक नाम आपको बताना है। एसिटिक अम्ल, ब्यूटेरिक अम्ल, फॉर्मिक अम्ल, टार टार्टरिक अम्ल। तो याद रखिए इसमें एसिटिक अम्ल होगा। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। सिरका सिरसा का रासायनिक नाम क्या है? एसिटिक अम्ल। जबकि इमली और अंगूर में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, और चींटियां जो आप लोग देखते हैं ना, इसमें फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है। और आप देखते होंगे कि जब चींटियां काटती हैं तो आप लोगों को खुजली भी होती है और एक तरह से जलन टाइप की, ठीक है। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्कीस, क्या कह रहा है? मायोपिया किस अंग का दोष है? हृदय, कर्ण, नेत्र, वृक्क। तो आप सभी जानते हैं कि आंख का है, नेत्र का है। निकट दृष्टि दोष के बारे में आप लोग सुने हैं ना, इसे ही आप लोग माय, मायोपिया भी कहते हैं। और इसमें दूर स्थित वस्तु साफ नहीं दिखाई देती है, जबकि निकट की वस्तु आपको साफ दिखाई देती है। और इसे दूर करने के लिए आप देखेंगे अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। ये जरूर आप लोग याद रखिएगा, कई बार आपसे पूछ लेता है, अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है बाईस, निम्नलिखित में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी एक ऊष्मा की इकाई नहीं है? Calorie, kilo calorie, kilojoule, watt. क्या करोगे इसमें? तो याद रखिए वॉट नहीं है, बाकी तीनों हैं इसमें। वॉट ऊष्मा की इकाई नहीं है, जबकि कैलोरी हो, किलो कैलोरी हो, किलो जूल हो, ये ऊष्मा की इकाई है, ठीक है। तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने तेईस, ट्वेंटी थ्री, साधारण बैरोमीटर में कौन से द्रव प्रयोग होते हैं? साधारण बैरोमीटर में कौन सा द्रव प्रयोग होता है? जल होता है, पारा होता है, अल्कोहल होता है या उपयुक्त में से सभी? तो आप सभी जानते हैं कि पारा होता है इसमें। मरकरी सुने हो आप लोग, इसी का प्रयोग किया जाता है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन हमारे सामने चौबीस, ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवाश्म ईंधन नहीं है। निम्नलिखित में से कौन एक जीवाश्म ईंधन नहीं है? कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, यूरेनियम। तो आप सभी जानते हैं कि यूरेनियम नहीं है, यूरेनियम जीवाश्म ईंधन नहीं है। कोयला हो, पेट्रोलियम हो, प्राकृतिक गैस हो, ये सभी आपको जीवाश्म ईंधन देखने को मिलेंगे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा का नवीकरण स्रोत है। निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा का एक नवीनीकरण नवीनीकरण स्रोत है? जल, माफ करिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का नवीकरण स्रोत है? कोयला, नाभिकीय ऊर्जा, पेट्रोल, सौर ऊर्जा। बताइए पच्चीस में क्या लगाओगे? कुछ लगाओगे भी या नहीं? तो सौर ऊर्जा। क्या पूछ रहा है? कौन सा एक ऊर्जा का नवीकरण स्रोत है? तो सौर ऊर्जा है। इसमें डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आपने देखा होगा कि नई सरकार जब से केंद्र में आई हुई है, ये नवीकरणीय स्रोत पर कुछ ज़्यादा ही ध्यान दे रही है, और इसीलिए आप देख रहे हैं कि क्वेश्चंस पूछ लिया आपसे। और बाकी आप देखेंगे कोयला हो गया, नाभिकीय ऊर्जा हो गया, पेट्रोल, ये आपकी आ अविनवीकरण अविनीकरण स्रोत माने जाते हैं, अनवीनीकरण। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छब्बीस, क्या कह रहा है? ये मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना का विधिवत एवं वास्तविक शुभारंभ माना जाता है। मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना का विधिवत एवं वास्तविक शुभारंभ माना जाता है। तृतीय पंचवर्षीय योजना से, द्वितीय पंचवर्षीय योजना से, प्रथम पंचवर्षीय योजना से, या फिर आप देखिए ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से। तो याद रखिए ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ छप्पन होगा इसमें। एक बात और आपको बता देते हैं, देखिए देखिए अब आपका योजना आयोग खत्म कर दिया गया है। आपका क्या योजना आयोग खत्म कर दिया गया है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। मध्य मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश में पंचवर्षीय योजना का विधिवत शुभारंभ, ये क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया। और देखिए वैसे आपको बता दें कि कई बार ये क्वेश्चंस पूछ लेता है। क्या पूछ लेता है? कई बार इस तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं आपके।
और एक बात आपको और याद रखनी चाहिए क्या, कि अब आपका योजना आयोग खत्म हो चुका है। आप सभी जानते हैं कि आपका नीति आयोग आ चुका है और जब से नीति आयोग आ चुका है आपका एक तरह से आप देखिए कि 1 जनवरी 2015 को योजना आयोग को ही प्रतिस्थापित करके आपका नीति आयोग आया हुआ है। आपने देखा होगा कि 12वीं पंचवर्षीय योजना के बाद सब कुछ खत्म है। 13वीं पंचवर्षीय योजना के बारे में नहीं सुनते हैं आप लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 27, स्टार्च है एक, क्या है ये बताइए? मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए इसमें पॉलीसेकेराइड होगा। स्टार्च एक पॉलीसेकेराइड नामक कार्बोहाइड्रेट का उदाहरण है, जबकि ग्लूकोज मोनोसेकेराइड का उदाहरण है। ये भी आप लोग याद रखिएगा। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 28, प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं शाकाहारी, शाकाहारी जंतु, मांसाहारी जंतु, सर्वभक्षी जंतु, हरित पादप। कौन आते हैं इसमें से? तो आप सभी जानते हैं कि हरित पादप आते हैं। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है 29, पास्तुरीकरण संबंधित है। पास्तुरीकरण संबंधित है दुग्ध, दुग्ध के निर, निर्जम, ये क्या है? निर्जमीकरण से, दुग्ध के निर्जलीकरण से, दुग्ध के किण्वन से और दुग्ध के आसवन से। किससे होगा ये बताइए? तो याद रखिए दुग्ध के निर्जलीकरण से होता है इसका। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। पाश्चुरीकरण दुग्ध के निर्जलीकरण से संबंधित है और इस विधि का आविष्कार की अगर बात हो तो लुईस पाश्चर ने किया था इसका आविष्कार। ठीक है, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 29 के बाद 30, क्या कह रहा है? ये कह रहा है आपका कि ओजोन छिद्र का कारण क्या है। ओजोन छिद्र का कारण क्या है? और आप सभी जानते हैं कि ओजोन जो परत है ये ऊपर से जो हानिकारक किरणें आती हैं ना, उससे हमारी सुरक्षा करती हैं, हमारी त्वचा की। एसिटिलीन, एथिलीन, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मीथेन। तो आप सभी जानते हैं कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन होगा इसमें। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और इसी के कारण ओजोन परत का क्षरण भी होता है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 31, इनमें से किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? इनमें से किस पर्यावरणविद को जल पुरुष के नाम से जानते हैं? सुंदरलाल बहुगुणा, राजेंद्र सिंह, बी वेंकट सेलू और सलीम अली। तो याद रखिए राजेंद्र सिंह को, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। राजेंद्र सिंह को जल पुरुष के नाम से आप लोग जानते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 32, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि चिपको आंदोलन के प्रेरणा कौन है? मेधा पाटकर, एम एस स्वामीनाथन, सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट। तो याद रखिए, आप सभी जानते हैं कि आपके कौन है इसमें? सुंदरलाल बहुगुणा। ठीक है, चिपको आंदोलन की प्रेरणा माना जाता था इन्हें, जिन्होंने पेड़ों की अवैध कटाई के विरुद्ध एक तरह से पर्यावरण संरक्षण हेतु चिपको आंदोलन चलाया था। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पर्यावरण से संबंधित नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पर्यावरण से संबंधित नहीं है? विज्ञान और पर्यावरण केंद्र, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण संस्थान, भारतीय वन्यजीव संस्थान, भारतीय सर्वेक्षण विभाग। तो आप सभी जानते हैं कि भारतीय सर्वेक्षण विभाग नहीं है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग भारत की जो नक्शे बनाने और सर्वेक्षण करने का केंद्रीय एजेंसी है। तो इसमें क्या लगाओगे? तैंतीस में क्या लगाओगे? तैंतीस में आप लोग लगाओगे डी। क्या लगाओगे? डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौंतीस, भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था? भारत में वन्यजीव संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया था? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर। तो आप सभी को मालूम होगा कि उन्नीस सौ सत्तर में लागू किया गया था। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंतीस, ये क्या कह रहे हैं? पैंतीस नंबर क्वेश्चन नंबर पैंतीस कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में सबसे कम जनसंख्या घनत्व दर्ज किया गया है? मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और फिर है आपका नागालैंड। बताइए। तो आप सभी जानते हैं कि अरुणाचल प्रदेश में किया गया था सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में। तो ये आप लोग अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखिए। और अरुणाचल प्रदेश के बारे में अगर हम बात करें तो आप सभी जानते हैं कि चाइना से लगता है इसकी सीमा, और कभी-कभी चाइना आप देखते हैं कि बताता कहता रहता है कि हमारा क्षेत्र है और इसकी राजधानी ईटानगर है और इसका गठन किया गया था बीस फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी में। यहाँ विधानसभा में साठ सीटें हैं, राज्यसभा में एक है, लोकसभा में दो सीटें हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छत्तीस, क्या कह रहा है? अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह में ई सहयोग योजना किस विभाग द्वारा प्रारंभ की गई थी? बिक्री कर, आयकर, आबकारी कर, पथ कर। बताइए। तो याद रखिए आयकर द्वारा। अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह में ई सहयोग योजना आयकर विभाग द्वारा प्रारंभ की गई थी।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सैंतीस। ये कह रहा है कि अपनी भारत यात्रा के दौरान फेसबुक का संस्थापक मार्क जुकरबर्ग निम्नलिखित में से क्या देखने गया था? Lal Qila, Gateway of India, Taj Mahal या कुतुब मीनार? तो याद रखिए ताजमहल देखने गया था। सोशल नेटवर्क फेसबुक है ना, आपने देखा होगा, इसके संस्थापक है मार्क जुकरबर्ग। अपनी भारत यात्रा के दौरान आगरा का जो ताजमहल है वही देखने गया था। तो ये भी आप लोग याद रखिए, मुगल शासकों के द्वारा बनवाया गया था, आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा भी होगा। अगला क्वेश्चन है अड़तीस। ये कह रहा है कि नवंबर 2015 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? एक करंट का क्वेश्चन है। पेरिस फ्रांस, अंटाल्या तुर्की, वियना ऑस्ट्रिया, लंदन इंग्लैंड। तो आप सभी जानते हैं कि अंटाल्या तुर्की में हुआ था, ठीक है, तुर्की का एक शहर है अंटाल्या, तो यहाँ किया गया था। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनतालीस। निम्नलिखित में से कौन सा एक देश जी सेवन जी एट का सदस्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा एक देश जी एट का सदस्य नहीं है? रूस, ब्रिटेन, स्पेन, कनाडा। तो ये आपको याद रखना होगा, रूस है, ब्रिटेन है, कनाडा है, लेकिन स्पेन नहीं है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। क्या रहेगा? C option. अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चालीस। द किलर क्या है? द किलर इंसेक्ट की लेखक कौन है? सुलक्ष लक्षण मोहन, एम के संतानम, ओ पी सभरवाल या सुभाष जैन। तो याद रखिए ओ पी सभरवाल होंगे। द किलर इंस्टिंक्ट के लेखक हैं आपके ओ पी सभरवाल। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकतालीस। एक क्या पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय नौसेना की पनडुब्बी है? निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय सेना की पनडुब्बी है? I N S Viraat, I N S Sindhu Rakshak, I N S Rajali, I N S Vikrant. तो आप सभी जानते हैं कि I N S Sindhu Rakshak. क्या लगा होगा? बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बयालीस। निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिक्स देशों देशों में से एक नहीं है? ब्राजील, रूस, दक्षिण अफ्रीका, कनाडा।
ब्रिक्स देशों की बात हो रही है, ब्रिक्स। तो बताइए इसमें से क्या लगाओगे? तो डी नहीं होगा इसमें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि ब्राजील है, रूस है, भारत है, चाइना और साउथ अफ्रीका है, और इसमें कनाडा आपका शामिल नहीं है, तो डी ऑप्शन होगा आपका। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तैंतालीस, इनमें से किन्हें नवंबर 2015 में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? बताइए। आईएमएफ की बात हो रही है। सुबीर गोकरन, जयंत सिन्हा, रघुराम राजन, वाई वी रेड्डी, इन चार ऑप्शन में से एक तो सही होगा। अब आपको कम से कम सही आंसर चुनना है। तो याद रखिए कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष में कार्यकारी निदेशक चुने गए थे सुबीर गोकरन, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और वैसे आपको बता चुका हूं कि इस तरह के जो भी आपके राष्ट्रीय संगठन हो, फिर चाहे अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो, उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में हमेशा पूछे जाते रहते हैं, तो उन्हें आप लोग जरूर कवर कर लीजिएगा। और वैसे आपके कवर किया हुआ है महत्वपूर्ण संगठनों के नाम से एक प्लेलिस्ट सूची बना रखी है, उसमें सभी आपको संगठन मिल भी जाएंगे। 27 दिसंबर 1945 में आपकी आईएमएफ की स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको वॉशिंगटन डीसी यूएसए में देखने को मिलेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 44, क्या कह रहा है? 2017 का शूटिंग विश्व कप होगा। ये करंट अफेयर्स का उस समय का क्वेश्चन है, जापान में, चीन में, भारत में, श्रीलंका में, बताइए कुछ। तो आप सभी जानते हैं कि भारत में होना था, हुआ था। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो करंट अफेयर्स से भी क्वेश्चंस आते रहते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 45, भारत में किस राष्ट्रीय नेता की स्मृति में उनके जन्मदिन पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है? राष्ट्रीय एकता दिवस की बात हो रही है, तो मुझे लगता है कि आप सभी को मालूम होगा। Doctor Ram Manohar Lohia, doctor B R Ambedkar, Sardar Vallabh Bhai Patel या राजेंद्र प्रसाद। तो याद रखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल होंगे। 31 अक्टूबर की बात है, राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं। और याद रखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल ही हैं, पहले होम मिनिस्टर थे, गृह मंत्री भी, समझ रहे हैं आप लोग, उप मुख्यमंत्री, उप प्रधानमंत्री भी थे वो। और आप देखिए कि इतनी सारी रियासतें थी जब हम लोग आज़ाद हुए देश, और आप देखिए पूरे एक देश को एक करने में सबसे बड़ा हाथ किसी का है तो वो सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब का है। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने 46, किस संस्था को पिंजरे में बंद तोता कहा जाता है? किस संस्था को पिंजरे में बंद तोता कहा जाता है? केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी कि CBC, press trust of India को, केंद्रीय जांच आयोग को या सीमा सुरक्षा बल को? तो आप सभी जानते हैं कि जो आपका केंद्रीय केंद्रीय जांच आयोग, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, सीबीआई। और इसे क्या कहते हैं आप लोग बताइए? पिंजरे में बंद तोता कहते हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और सीबीसी की अगर हम लोग बात करें तो कुछ सरकार सीबीआई काफ़ी चर्चा में भी बना रहता है, आप लोग देखते भी होंगे, बना रहता है या नहीं बना रहता है। कहते हैं कि सीबीआई का एक तरह से वहाँ ये पड़ा हुआ है, सेंट्रल कमीशन ऑफ इंक्वायरी, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें क्या लगाओगे? सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा आपका। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पैंतालीस, माफ करिए सैंतालीस। क्या पूछ रहा है? मध्य प्रदेश लघु उद्यम उद्योग निगम की स्थापना हुई थी। मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अंठावन में, इकसठ में, तिरसठ में, सत्तर में। तो याद रखिए उन्नीस सौ इकसठ में की गई थी। ये बात है अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ में मध्य प्रदेश लघु उद्योग निगम की स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन है अड़तालीस, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित हुआ था? मनरेगा, समझ रहे हैं, उसी की बात हो रही है। दो हज़ार चार, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार सात, दो हज़ार दस। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि दो हज़ार पाँच में हुआ था। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम दो हज़ार पाँच में पारित किया गया था और इसके अंतर्गत नरेगा योजना की शुरुआत पाँच दो अक्टूबर दो हज़ार पाँच में हुई थी और दो अक्टूबर दो हज़ार नौ में इसका नाम बदल के मनरेगा कर दिया गया था। अगर आप लोग ग्रामीण क्षेत्र से आते होंगे तो आपको मालूम ही होगा कि इसके अंतर्गत रोजगार मिला मिलता है, मनरेगा कार्ड बनता है आपका। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा।
अगला क्वेश्चन है उनचास, गोल्ड एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क कहाँ स्थित है? गोल्ड एक्सपोर्ट प्रमोशन पार्क कहाँ स्थित है? इंदौर, पीतमपुर, बीना, मंदिर, मंडदीप। तो याद रखिए ये इंदौर में आपको देखने को मिलेगा। कहाँ? इंदौर में। और आप सभी जानते हैं कि इंदौर मध्य प्रदेश का एक शहर है और आप सभी कोचिंग के लिए भी जाते हैं mppsc की। अगला क्वेश्चन है पचास, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की जनसंख्या है सात दशमलव दो करोड़, छः दशमलव दो करोड़, छः दशमलव पाँच करोड़, सात दशमलव पाँच करोड़। तो आप सभी जानते हैं कि सात दशमलव दो करोड़ है। अगर हम लोग बात करें तो मध्य प्रदेश की जनसंख्या सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ, आप समझ रहे हैं? तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। आपको बताना है कि सबसे ज़्यादा किस राज्य की है और सबसे कम किस राज्य की है। आप लोग नीचे लिखिएगा, सर्च करिएगा, उसके बाद आपको बताना है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने इक्यावन, ये कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? जबलपुर, सागर, इंदौर, भोपाल। बताइए। तो आप सभी जानते हैं कि इंदौर है इसमें। क्या है? इंदौर है। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है पचास इक्यावन बावन, क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश की अर्थव्यवस्था है कृषि प्रधान है, पूंजी प्रधान है, उद्योग प्रधान है या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं कि कृषि प्रधान है। अच्छी भली एक तरह से खेती किसानी होती है और आप देखेंगे लगभग बयालीस तैंतालीस परसेंट लोग कृषि पर ही निर्भर करते हैं यहाँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिरपन, ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश में खनिज नीति किस वर्ष घोषित हुई थी? मध्य प्रदेश में खनिज नीति किस वर्ष घोषित हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, सन दो हज़ार दो, दो हज़ार चार। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए उन्नीस सौ पंचानवे में, ठीक है। ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के उद्देश्य हैं। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के उद्देश्य हैं गांव को मुख्य सड़क से जोड़ना, पक्की सड़क बनाना, या सी ऑप्शन कह रहा है ए और बी दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिए इसके दोनों हैं, गांव को मुख्य सड़क से जोड़ना है और पक्की सड़क बनाना है। दिसंबर 2000 सन 2000 की बात है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना चलाई गई थी, उसी की बात रही। इसका उद्देश्य मैंने यही कि सभी गांव को मुख्य सड़क से जोड़ जोड़ा जाए और पक्की सड़क का निर्माण किया जाए। तो ये आप लोग जरूर याद रख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है? पचपन, ये कह रहा है कि मध्य प्रदेश में औद्योगिक पिछड़ेपन का कारण क्या है? मध्य प्रदेश में औद्योगिक पिछड़ेपन का कारण क्या है? किन कारणों से मध्य प्रदेश एक तरह से आप देखिए कि औद्योगिक क्षेत्र में पिछड़ा हुआ है?
वित्त का अभाव, पैसे का अभाव, शक्ति ऊर्जा का अभाव, कच्चे माल का अभाव। तो याद रखिए इसमें सब की कमी है मध्य प्रदेश में। वित्त के अभाव की बात कर लीजिए, शक्ति के यानी कि ऊर्जा के अभाव की, कच्चे माल के अभाव की या निजी पूंजी निवेश के अभाव की, ये सभी कारण है मध्य प्रदेश में औद्योगिक पिछड़ेपन का। ठीक है, तो इसमें आप लोग डी ऑप्शन लगाएंगे। क्या लगाओगे? डी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छप्पन। ये कह रहा है कि दस सौ चौबीस किलोबाइट बराबर होता है एक मेगाबाइट, एक गीगाबाइट, दस किलोबाइट या दस सौ चौबीस बाइट। तो आप सभी जानते हैं कि एक मेगाबाइट, एक एमबी आप लोग देखते हैं ना, मुझे लगता है ये तो आप लोगों को बहुत बेहतर मालूम होगा क्योंकि आप लोग नेट चलाते रहते हैं, तो मुझे लगता है बेहतर आपको मालूम होगा। एक किलोबाइट अगर बात करें तो दस सौ चौबीस बाइट के बराबर होता है और एक मेगाबाइट की बात करें तो दस सौ चौबीस किलोबाइट के बराबर होता है। एक गीगाबाइट की बात करें तो दस सौ चौबीस मेगाबाइट के बराबर होता है। तो ये आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है संतावन, एक्सेल स्प्रेडशीट की मूल इकाई जहां पर डाटा एंट्री की जाती है कहलाती है टैब, बॉक्स, सेल या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए। तो याद रखिए इसमें क्या करोगे, इसमें से आप लोग सेल लगाएंगे। एक्सेल स्पीड स्प्रेडशीट की मूल इकाई जहां पर डाटा एंट्री की जाती है उसे आप लोग सेल कहते हैं। और स्पीड स्प्रेडशीट एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, समझ रहे हैं आप लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अंठावन, गूगल ने किस वेब ब्राउजर को विकसित किया था? Internet Explorer, Firefox, Safari, Chrome. तो इसमें क्या करोगे आप लोग? आप सभी जानते हैं कि गूगल क्रोम आप लोग चलाते रहते हैं, तो मुझे लगता है कि नॉर्मल क्वेश्चन से। तो माइक्रोसॉफ्ट आप सभी जानते हैं इंटरनेट एक्सप्लोरर किसके द्वारा विकसित किया गया था? माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। सफारी एप्पल का है, क्रोम गूगल का है, फायरफॉक्स ये मोजिला का है। ठीक है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनसठ, क्या पूछ रहा है? विप्रो कंपनी के प्रमुख कौन है? अजीम प्रेमजी, रतन टाटा, अनिल अंबानी, आदित्य बिरला। कौन है भैया बताइए। तो आप सभी जानते हैं कि अजीम प्रेमजी हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। किसमें? उनसठ में। और एक बात आपको बता देता हूं, रतन टाटा किसके हैं? टाटा समूह के हैं। अनिल अंबानी रिलायंस समूह के हैं। आदित्य बिरला आइडिया कंपनी थी उसके थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने साठ, एक कंप्यूटर में फैलने वाला वायरस है, हार्डवेयर, कंप्यूटर प्रोग्राम एंड या सिस्टम सॉफ्टवेयर। बताइए कुछ इसमें। कंप्यूटर प्रोग्राम, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आप लोग एंटीवायरस भी डलवाते हैं, एंटीवायरस भी डलवाते हैं। फिर कंप्यूटर में फैलने वाले वायरस का कंप्यूटर प्रोग्राम प्रोग्राम होता है जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर तथा सूचनाओं को प्रभावित भी करता है।
अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है इकसठ, स्पैम किस विषय से संबंधित शब्द है? कंप्यूटर, कला, संगीत, खेल। तो आप सभी जानते हैं कंप्यूटर से संबंधित है। स्पैम कंप्यूटर से संबंधित है। इंटरनेट पर ईमेल का प्रयोग कर किसी अवांछित मैसेज को एक दूसरे कंप्यूटर पर भेजना स्पैम कहलाता है। ठीक है, जो उपयोगी मैसेज ना हो, ए ऑप्शन लगाएंगे। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, बड़े जल्दी अगला जा रहा है। निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सर्च इंजन है? बाइडू, पैकेट्स, कुकीज, उपयुक्त में से कोई नहीं। बताइए कुछ इसमें भी बताइए। तो याद रखिए बाइडू नहीं है, सर्च इंजन है, सॉरी माफ करिए, बाइडू चीन का एक सर्च इंजन है, जबकि कुकीज एक सॉफ्ट कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है जिसके द्वारा कोई वेबसाइट कुछ सूचनाएं उपयोगकर्ता के कंप्यूटर पर स्टोर की जाती हैं। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ए ऑप्शन होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने तिरसठ, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हेतु निम्नलिखित में से कौन सा डिवाइस अनिवार्य होता है? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आप लोग करते रहते हैं आजकल, तो आप देखिए ऑनलाइन का ज़माना हो चुका है, digital India. Printer, scanner, webcam, mouse अनिवार्य होता है। तो आप सभी जानते हैं कि वेबकैम का होता है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के हेतु वेबकैम यानी कि कैमरा का जरूरी होता है, तभी तो आप लोग कर पाएंगे ना। सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौंसठ, एच टी टी पी का पूरा नाम क्या है? एच टी टी पी का पूरा नाम क्या है? Hyper text transfer program, hyper text transfer protocol, hyper tool transfer program, hyper tool transfer protocol. तो याद रखिए इसमें बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा, hyper text transfer protocol. H T T P का पूरा नाम क्या है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। या विभिन्न कंप्यूटर को इंटरनेट से आपस में जोड़ने के लिए एक तरह से प्रयुक्त किया जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आप सभी जानते थे कि जब तक आपका सिलेबस नहीं बदला था तब तक आप देखते थे कि आपके S T S C act हो या मानवाधिकार हो एक्ट हो, जो अधिनियम हो, उससे काफ़ी अच्छी संख्या में क्वेश्चंस पूछे जाते थे। अभी भी पूछे जाएंगे, देखिए एक दो क्वेश्चंस आते रहेंगे। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति नियम उन्नीस सौ पंचानवे की निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत जिला स्तरीय सतर्कता और मॉनिटरी समिति के गठन का उपबंध किया गया है? धारा अठारह, धारा उन्नीस, धारा सत्रह या धारा सोलह? बताइए। तो इसमें याद रखिए धारा सत्रह होगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। धारा सत्रह के अंतर्गत आप देखेंगे जिला स्तरीय सतर्कता और मॉनिटरी समिति के गठन का उपबंध किया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासठ, ये कह रहा है कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की निम्नलिखित में से किस धारा में भारतीय दंड संहिता की कतिपय उपबंधों का लागू होना उपबंधित है? धारा बारह, धारा दस, धारा सिक्स, छः, धारा आठ। बताइए कुछ इसमें याद रखिए धारा छः होगा, सी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। भारतीय दंड संहिता आईपीसी के कतिपय उपबंधों का लागू होना उपबंधित करता है एक तरह से, सी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन हमारे सामने सड़सठ, अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के उद्दे-, के उद्देश्यों को क्रियान्वित करने के लिए नियम बनाने की शक्ति किन्हें प्राप्त है? राज्य सरकार को, केंद्र सरकार को, या दोनों को, या सर्वोच्च न्यायालय को? बताइए चार ऑप्शन में से। तो याद रखिए केंद्र सरकार को है। किसको है? केंद्र सरकार को है। अभी कुछ समय पहले आपने देखा होगा संशोधन किया गया था, काफी इसका विरोध भी किया गया था, तो अनुच्छेद तेईस के अंतर्गत केंद्र सरकार को प्राप्त है इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अड़सठ, ये कह रहा है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की निम्नलिखित में से किस धारा की में अग्रिम जमानत प्रतिबंधित है? अग्रिम जमानत रोकने की बात की गई है, धारा सोलह, धारा सत्रह, धारा अठारह, उन्नीस। और आपने देखा इसी धारा को लेकर काफी विवाद हुआ था, तो याद रखिए सी ऑप्शन रहेगा, ठीक है। क्या रहेगा? C option. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उनहत्तर, क्या कह रहा है? मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़ स्थित है, ये कहाँ है बताइए? महादेव पहाड़ियों में, राजपीपला पहाड़ियों में, मेकल श्रेणी में या कैमूर पहाड़ियों में? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि महादेव पहाड़ियों में है मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी धूपगढ़, जिसकी ऊंचाई आप देखेंगे तेरह सौ पचास मीटर, एक हज़ार तीन सौ पचास मीटर देखने को मिलेगी। ये सतपुड़ा, सतपुड़ा पर्वत आप लोगों ने सुना होगा, इसी श्रृंखला में आपको महादेव पहाड़ियों में देखने को मिलेगी, ठीक है। ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने सत्तर, कौन सी श्रेणी यमुना और सोन के मध्य जल द्विभाजक का कार्य करती है? भांडेर, कैमूर, मेकल, मुकुंदवारा। बताइए। तो इसमें कैमूर होगी। आप लोगों को अगर मालूम हुआ करे तो आप लोग नीचे लिख दिया करिएगा जल्दी से, ठीक है। तो इसमें आप लोग क्या लगाओगे? बी ऑप्शन बिल्कुल सही लगाओगे।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इकहत्तर, मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन पचमढ़ी कहाँ देखने को मिलेगा? राजपीपला पहाड़ियों में, महादेव पहाड़ियों में, मेकल सैड़ी में, या आप, आप देखेंगे गोविलगढ़ पहाड़ियों में। कहाँ है? तो आप सभी जानते हैं कि महादेव पहाड़ियों में है ये। क्या मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन पचमढ़ी आपको महादेव पहाड़ियों में देखने को मिलेगा, ठीक है। बायोस्फीयर रिजर्व भी घोषित किया गया था इसे, तो बी ऑप्शन इसमें भी होगा आपका। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बहत्तर, तवा, तवा किस नदी की सहायक नदी है? ताप्ती, नर्मदा, पार्वती, महानदी। बताइए किस नदी की है? इसमें आप देखो नर्मदा नदी की है, तवा नदी नर्मदा नदी की सहायक नदी है, तो ये भी आप लोग याद रखिए। ये नदी बांद्रा भान नामक स्थल पर आपको नर्मदा नदी से मिलती दिखाई देगी। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने तिहत्तर, भेड़ाघाट पर कौन सा जलप्रपात स्थित है? भेड़ाघाट पर कौन सा जलप्रपात है? आप लोगों में से कई लोग यहाँ घूमने जाते हैं, धुआंधार, दुग्धधारा, कपिलधारा, चचाई, बताइए। तो आप सभी जानते हैं कि धुआंधार यहाँ आपको देखने को मिलेगा। धुआंधार जलप्रपात ये आपको जल भेड़ाघाट जबलपुर में देखने को मिलेगा, नर्मदा नदी पर है। दुग्धधारा और कपिलधारा जलप्रपात भी आपका नर्मदा नदी पर ही देखने को मिलेगा अनूपपुर जिले में। लेकिन आप सभी जानते हैं कि चचाई जलप्रपात बीहड़ नदी पर है, रीवा जिले में आपको, ठीक है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौहत्तर, चंबल घाटी मध्य प्रदेश की किस भौतिक विभाग में स्थित है? बघेलखंड, बुंदेलखंड, मध्य भारत या विंध्य विंध्यन कगारी प्रदेश। तो इसमें आप देखिए कि आपका कहाँ है? मध्य भारत पठार में, यानी कि सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। इक्यासी में क्या लगाओगे बताइए? इक्यासी में क्या लगाओगे? कुछ बताया है? ये मध्य भारत में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, तो इसमें आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है पचहत्तर, मध्य प्रदेश की जलवायु किस तरह की है? मध्य प्रदेश की जलवायु किस तरह की आपको देखने को मिलेगी? मानसूनी प्रकार, भूमध्य रेखीय प्रकार या भूमध्य सागरीय प्रकार या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप सभी जानते हैं कि मानसूनी प्रकार की है, ये मानसूनी प्रकार की है। तो पचहत्तर में क्या लगाओगे? पचहत्तर में क्या लगाओगे? ए ऑप्शन, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छिहत्तर, सुचेता सेन थी, कौन थी सुचेता सेन? किस क्षेत्र से जुड़ी हुई थी? ए लेखिका थी, अभिनेत्री थी, पत्रकार थी या राजनेत्री थी? तो आप सभी जानते हैं कि अभिनेत्री थी, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है सतहत्तर, भारत के उनतीसवें राज्य की राजधानी है हैदराबाद, विशाखापट्टनम, पणजी, सिलवासा। तो आप सभी जानते हैं कि तेलंगाना आप लोगों ने सुना होगा, क्या तेलंगाना सुने हो? ये आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया गया था, आपको मालूम होना चाहिए। कब? सन 2014 की बात है। और आप देखेंगे हैदराबाद इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। और आप देखेंगे कि 2 जून 2014 को इसका गठन किया गया था। यहाँ विधानसभा में आपको 119 सीटें देखने को मिलेगी। विधान परिषद भी है, इसमें 40 सीटें हैं। राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 17 सीटें देखने को मिलेगी। तो ये आप लोग याद रखिएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे सामने 78, मध्य प्रदेश का कान्हा बाबा का मेला कहाँ लगता है? होशंगाबाद में, सोडलपुर में, बड़वानी में, रीवा में। मध्य प्रदेश में कान्हा बाबा का मेला कहाँ लगता है? सोडलपुर में। ये आपका सोडलपुर हरदा जिले में लगता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने उन्यासी, क्या पूछ रहा है? उदयगिरी की गुफाएं मध्य प्रदेश के किस के कौन से जिले में स्थित है? रायसेन में, विदिशा में, धार में, भोपाल में। तो याद रखिए विदिशा में आपको देखने को मिलेगी उदयगिरी की गुफाएं विदिशा में। भीमबेटका की गुफाएं आपको रायसेन में देखने को मिलेंगी। मृगेंद्रनाथ की गुफाएं रायसेन में, बाघ की गुफाएं आपको धार में देखने को मिलेंगी। तो इन गुफाओं से भी क्वेश्चंस आ जाते हैं कई बार। अगला क्वेश्चन है 80, कौन सा पर्यटन स्थल मूर्ति कला का तीर्थ कहलाता है? उज्जैन, खजुराहो, ओरछा, मांडू। तो आप सभी जानते हैं कि खजुराहो कहलाता है। ये आप देखते हैं कि चंदेलों से जुड़ा रहा है, ठीक है, मूर्ति कला का तीर्थ कहते हैं इसे, खजुराहो का, छतरपुर जिले में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है 81, कौन सी जनजाति लोहासुर को अपना देवता मानती है? गोंड, भील, कोरकू, अगरिया। कौन मानती है? अगरिया। ठीक है, अगरिया जनजाति लोहासुर को अपना देवता मानती है। लोहासुर का निवास स्थान धधकती हुई भट्टी से में माना जाता है। और अगरिया जनजाति लोहे के औजार बनाकर अपना जीवों का उपार्जन करती है, अपना जीवन यापन करती रहती है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, भारत भवन कहाँ है? दिल्ली में, इंदौर में, जबलपुर में, भोपाल में। भारत भवन आपको कहाँ देखने को मिलेगा? भोपाल में। और सांस्कृतिक केंद्र के रूप में भारत भवन की स्थापना फरवरी 1982 में की गई थी। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। बयासी क्वेश्चन नंबर आप लोग याद रखिएगा, भोपाल में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने तिरासी, क्या कह रहा है? प्रतिशत की दृष्टि से मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? प्रतिशत के मामले में पूछ रहा है। झाबुआ, बड़वानी, रतलाम, छिंदवाड़ा। तो आप सभी जानते हैं कि छियासी परसेंट से अधिक जनसंख्या आदिवासी है आपकी झाबुआ में। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, विस्तार से बात की हुई है, एमपी जी के को हम लोगों ने कवर किया हुआ है, तो वहाँ आप जाकर देख लीजिएगा। ठीक है, प्ले लिस्ट सूची में जाकर देखेंगे तो सब मिल जाएगा आपको।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरासी, निम्नलिखित में से कौन सा एक शेयर बाजार के संदर्भ में अप्रासंगिक है? सेंसेक्स, बीएसई, निफ्टी, सेप्स। तो याद रखिए सेप्स होगा इसमें, ठीक है, अप्रासंगिक है और सेप्स शेयर बाजार से संबंधित नहीं है, बाकी तीनों आपके हैं, तो इसमें आप लोग डी लगाएंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने पचासी, भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन सा है? नाबार्ड, स्टेट ऑफ इंडिया या ICICI, Union Bank of India? बताइए कौन है? तो आप सभी जानते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में सुने या नहीं सुने? एसबीआई के बारे में। तो इसमें क्या लगाओगे? एसबीआई यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लगाओगे। और आप सभी जानते हैं कि इसकी स्थापना एक जुलाई 1955 में हुई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसमें बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने छियासी, शेर शाह का मकबरा कहाँ है? सासाराम में, दिल्ली में, कलिंजर में या सोनार गांव में? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए सासाराम में। क्या है? सासाराम में, बिहार में है सासाराम। इसकी डेथ कलिंजर आक्रमण के दौरान हुई थी शेरशाह सूरी की उन 1545 में। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है सतासी, शिवा शिवाजी के गुरु का नाम क्या था? रामदास, तुकाराम, वामन पंडित, गाग भट्ट। तो क्या लगाओगे इसमें? तो याद रखिए इसमें आप लोग रामदास लगाएंगे, ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। और इनके पिता की बात करें शिवाजी के, तो आप देखेंगे शाहजी भोंसले इनके पिता का नाम, जीजाबाई इनकी माता का नाम था, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने अट्ठासी, हम भारत के लोग शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ किया गया है? नीति निर्देशक सिद्धांत में, मौलिक अधिकार में, नागरिकता में, संविधान की प्रस्तावना में। और मुझे लगता है कि आप लोगों ने संविधान की प्रस्तावना पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा भी, इसे देखा भी होगा। डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है नवासी, भारतीय संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है? संसद को, राष्ट्रपति को, सर्वोच्च न्यायालय को या उपयुक्त में से कोई नहीं? तो आप सभी जानते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय को कहा जाता है। किसे? सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आपने मौलिक अधिकार पढ़े होंगे संविधान के भाग तीन में, और आप सभी जानते हैं कि आपके अगर मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आर्टिकल बत्तीस के तहत, अनुच्छेद बत्तीस के तहत, और सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों की रक्षा भी करेगा। और अनुच्छेद 124 आप लोगों ने पढ़ा होगा तो सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित है वो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है नब्बे, बलवंत राय मेहता समिति किस प्रकार की पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की थी इसने? द्विस्तरीय, त्रिस्तरीय, ग्राम स्तरीय, उपयुक्त में से कोई नहीं। ये उन्नीस सौ सत्तावन की बात है बलवंत राय मेहता समिति, तो याद रखिए इसमें त्रिस्तरीय, बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने इक्यानवे, वैज्ञानिक समाजवाद का श्रेय जाता है कार्ल मार्क्स को, एडम स्मिथ को, जे एम किन्स को या थॉम, थॉमस मन को? तो याद रखिए कार्ल मार्क्स को। वैज्ञानिक समाजवाद का श्रेय कार्ल मार्क्स को जाता है, जबकि एडम स्मिथ आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक भी कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने बानवे, भाषाई आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन हुआ था? राजस्थान, आंध्र प्रदेश या मध्य प्रदेश या कर्नाटक? आंध्र प्रदेश। आप सभी जानते हैं कि भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्य कौन था? आंध्र प्रदेश। उन्नीस सौ तिरपन की बात है, समझ रहे हैं। अगर इसकी बात करें तो इसकी राजधानी विशाखापट्टनम है। यहाँ विधानसभा में आपको एक सौ छिहत्तर सीटें देखने को मिलेंगी, विधान परिषद में अंठावन सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह हैं, लोकसभा में पच्चीस सीटें हैं। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ, इसमें आप लोग बी लगा देना, ठीक है। निकोलो कॉन्टी कौन था? निकोलो कॉन्टी कौन था? एक प्रसिद्ध चित्रकार, इटली का एक यात्री जिसने विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी, एक पुर्तगाली यात्री या एक ईरानी यात्री, कौन था? तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि इटली का एक यात्री था जिसने विजयनगर साम्राज्य की एक तरह से यात्रा की थी। निकोलो कॉन्टी इटली का एक यात्री था जिसने देवराय प्रथम के शासनकाल में 1420 के आसपास की घटना है, विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी इसने। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने चौरानवे, क्रिकेट का मक्का किस मैदान को कहते हैं आप लोग? लॉर्ड्स, ईडन गार्डन्स या मेलबर्न क्रिकेट मैदान, ग्रीन पार्क को? बताइए। तो याद रखिए लॉर्ड्स को कहते हैं, लॉर्ड्स। लंदन स्थित लॉर्ड स्टेडियम को क्रिकेट का मक्का कहते हैं, जबकि ईडन गार्डन्स कोलकाता में देखने को मिलेगा, ग्रीन पार्क कानपुर में है, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है पंचानवे, फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया था? फुटबॉल को ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया था? 1900 में पेरिस में जो हुए थे, 1908 में लंदन में, उन्नीस अठारह सौ छियानवे में एथेंस या 1920 में एंड एंटवर्प में। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि 1990 में, माफ करिए सन 1900 में जो पेरिस में ओलंपिक में शामिल किया गया था इसे, ठीक है। ए ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है छियानवे, चटगांव आर्मरी रे, रेड में इनमें से कौन संबंधित था? सूरसेन, भगत सिंह, रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्लाह। तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि सूरसेन थे इसमें। कौन थे? सूरसेन। ये आपकी बात है 1930 के, समझ रहे हैं। तो ये ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है संतानवे, वेवेल योजना किस वर्ष प्रस्तुत की गई थी? 1942 में, 1943 में, 1944 में, 1945 में। तो याद रखिए 1945 की बात है। वेवेल योजना 4 जून 1945 में प्रस्तुत की गई थी, जिसके तहत 25 जून 1945 को शिमला में सर्वदलीय सम्मेलन भी बुलाया गया था। तो इसमें डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। क्वेश्चन है अंठानवे, भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ चौरानवे के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है पूछ रहा है। इसको ब्रिटिश शासकों ने बनाया था। इसका उद्देश्य भारत में भूमि सुधार प्रक्रिया को बढ़ावा देना था। यह भारत की संसद के एक अन्य अधिनियम द्वारा प्रतिस्थापित किया चु-, जा चुका था और इसका क्रियान्वयन विवादित हो गया था। तो बताइए इसे। तो याद रखिए इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल गलत है। इसका उद्देश्य भारत में भूमि सुधार प्रक्रिया को बढ़ावा देना था, इसमें आप लोग बी लगाएंगे, ठीक है। क्या लगाओगे? बी। भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ चौरानवे को ब्रिटिश शासन ने बनाया था और इसका क्रियान्वयन विवादित हो गया था। यह भारत की संसद के एक अन्य अधिनियम द्वारा प्रतिस्थापित किया जा चुका है और इसका उद्देश्य भारत में भूमि सुधार प्रक्रिया को बढ़ावा देना नहीं था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने निन्यानवे, इनमें से कौन नीति आयोग से संबंधित है? नरेंद्र मोदी, कौशिक बसु, अमर्त्य सेन, पी चिदम्बरम। तो आप सभी जानते हैं कि नरेंद्र मोदी साहब हैं। एक जनवरी 2015 में इसका गठन हुआ था, ठीक है। और एक बात अब हमेशा याद रखिए, योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया हुआ है। अंतिम क्वेश्चन और सौवा, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे की किस धारा में लोक सेवक की परिभाषा दी गई है? धारा दो में, धारा तीन में, धारा दो एच में, धारा दो एम में। तो याद रखिए धारा दो एम में, यानी कि धारा दो एम में, ठीक है। तो डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। तो ये था mppsc prelims का पहला क्वेश्चन पेपर 2016 का। चलिए आप लोग एंजॉय करिए, आप लोग पढ़ते रहिए और हम लोग 2017 के mppsc prelims के पहले पेपर के बारे में विस्तार से बात करेंगे अगली क्लास में, ठीक है।